ओके स्टुडेंट्स हम लोग पढ़ रहे थे चैप्टर 4 एर्थमेटिक प्रोग्रेंशन जिसका मैं इंट्रोडक्शन वीडियो आपनों को बता चुकी हूँ इंट्रोडक्शन वीडियो अगर नहीं देखे हो तो देख लेना क्योंकि इसमें बहुत चारा एक्जामपल भी है तो अगर आपनों को इंट्रोडक्शन वीडियो देख लोगे तो आपनों को एक्सरसाइज सॉल्व करने में प्रॉब्लम नहीं होगा ठीक है अब हम लोग द चीज नहीं बना पाओ गए इसलिए यह वाल आपनों पहले सॉल्व कर देना ठीक है ताकि आप लोग को आगे का इजी लगे बनाने में ठीक है आज हम लोगों को देखना है क्वेस्चन नंबर 9 से ठीक है तो क्वेस्चन नंबर 9 क्या है देख लेते हैं देखो कॉमन डिफ दो दो कॉमन डिफरेंस है ना कॉमन डिफरेंस ऑफ टू अर्थमेटिक सेम स्प्वाइब दो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है जिसका यह एक सिरीज रहता है जिसका कॉमन डिफरेंस क्या हो सेम हो यह बही चीज बता दिया यहां पास if the difference of their 90th term is 99 90th term जैसे 1,2,3,4 करते करते 90th term जहां हम लोग पहुचेंगे उसका difference 99 है then what will be the difference of triple 99th term अगर 99th term का difference 99 है तो इसका difference क्या होगा इसका भी difference 99 होगा according to the question क्योंकि arithmetic progression का common difference है वो same है बोल रहा है दो arithmetic progression है जिसका common difference same है जिसमें से एक का बता दिया 99 है तो दूसरे का भी क्या होगा 99 लेकिन यह हम लोग को क्या proof करना है sorry इसको हम लोग क्यों करना क्या है proof करना है ठीक है तो पहले तो जो question बोला है वो लिख लेते है question में क्या बोल रहा है देखो first को हम लोग a माल लिए और second को a dash सिर्फ पहचानने के लिए a dash बनाए है और कोई उसी दिक्कत नहीं है यह जो दिख रहा है आप लोग को यहाँ a one लिखा हुआ है यह क्या है यह a one बोल सकते हो या a dash आप लोग का मन जो बोलना चाहो इसलिए लिख दिया d अब बोला है हम लोग को question में कि 19th term का जो difference है वो 99 है तो हम लोग को पता है arithmetic progression का formula a n is equal to a plus n minus 1 into d तो n 99th term है 99 a का तो a ही है 99 में से 1 minus करेंगे तो क्या आएगा 98 आएगा इससे हम लोग यह लिख दिया है 99 में से 1 minus के जो भी term रहता है उससे एक minus करके यहां लिख देते हैं बस and 99th term of second progression second progression का भी लिख लेते हैं second progression भी 99 ही है उसको भी लिख दिया स्यम बस dash लगा दिया हम लोग पहचानने के लिए है न और दोनों का difference करना है बोला है question में तो दोनों को difference कर दिया A99 को A-99 से minus किये और उसका जो हमनों निकाले हैं उसको भी minus कर दिया थी प्रोग्रेशन को तो 99 से यह वला cancel हुआ तो A-A-A- आया है ना अब second question हमारा जो आया equation जो बना A99-A-99 A-A- यह हमारा equation बना और यह common difference किसके equal है question में 99 के equal है इसलिए हम लोग यहां लिख दिया है 99 इसको equation number 1 मान लिए क्योंकि इसी से attach एक और question है triple 99 जोला तो उसको भी same जैसे उपर procedure के है same वैसे ही नीचे भी करेंगे जैसे इसमें हम लोग 99 और A-99 लिए फिर दोनों का हम लोग difference मतलब arithmetic progression के formula में value रखे equation 1 और 2 फिर दोनों को minus किये फिर इतना आया same वैसे ही इसको भी करेंगे triple 99 को first progression माने है अब यहां capital से कोई confusion मत होना क्योंकि यहां भी अगर मैं A और A- ले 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 थी तो 98 आया same वैसे ही यहां भी triple 99 में से 1 minus करेंगे तो 998 आयगा same वैसे ही A- वाला भी लिख लिए यह first progression हो गया यह second progression जैसे इसमें first progression second progression था ना same वैसे ही इसमें भी first progression और second progression दोनों को minus किये तो यह और यह cancel हो गया तो यह भी जैसे इसमें small letter वाला a 99 minus a dash 99 इतना आया सेम वैसे इसमें भी यही आया सिर्फ पहचानने के लिए capital में लिखे हैं हम लोग है ना तो हमारा जो equation number 1 है उसमें a minus a dash का value कितना है 99 उस value को यहां रख दिये a minus a dash का value यहां रख दिये 99 तो दोनों का ही common difference सेम आया 99 इसका आया तो इसका भी 99 ही आया क्योंकि question भी तो बोला था कि दोनों का common difference सेम होना चाहिए और हम लोग प्रूफ भी कर दिये कि दोनों का common difference क्या है सेम है तो लिख सकते है there is the common difference was triple 99 term and both progression will be 99 समझ गये तो थोड़ा सा practice लगेगा क्योंकि arithmetic progression आप लोग न्यू पढ़ रहे है इस बार तो एक बार practice करिएगा तो समझ में आ जाएगा ठीक है अब देख लेते है question number 10 क्या बोल रहा है इन्हे flower bed there are 23 rows ठीक है एक flower bed है there are 23 rows plant in first row first row में 23 rows plant है second row में 21 third row में 19 there are 5 rows plant है न 5 rows plant in the first row how many rows are there in flower bed how many rows यानि कि number of rows find करना है first row में 23 है second row में 21 है third row में 19 है और last का जो row है जैसे 1,2,3,4 फिर सबसे last का जो row है उसमें कितना rows है five rows है ठीक है तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पास first row हमारा series कैसे बनेगा 23,21,19 और last जो row है वो क्या है five है ऐसी बनेगा arithmetic progression का series तो first term को a बोलते है common difference second वाले से first को minus करते है 21 से 23 को minus किए तो minus 2 आएगा हम लोगो formula पता है arithmetic progression का tn लिख लो या an कोई problem नहीं है ठीक है तो tn is equal to a plus n minus 1 into d अगर आपनों यहाँ an लिखोगे तो भी सही है ठीक है तो tn last term जो भी रहता है उसको लिख देते है five ठीक है a का value 23 n find कर रहे है number of rows find कर रहा है हम लोगो इसलिए n को n छोड़ दिए minus 1 d निकाल चुके है common difference minus 2 अब बस solve करना है हम लोगो n find करना है five यही है equal भी यही है 23 भी यही है bracket open करेंगे plus into minus minus 2 n minus into minus plus 2 बन जा 2 अब हम लोगो n यहीं छोड़ना है इसलिए बाकि सब चीज को इधर ले आएंगे number को इधर ले आएंगे तो five यही है equal भी यही है 23 plus 2 कर दिए 25 minus 2 n आगया 25 को इधर हम लोगो transfer करेंगे तो plus में था तो minus में हो जाएगा 25 में सफ 5 minus किये तो minus 20 आया और minus 2 n अल्रेडी था तो minus से minus कैंसल कर दिए because both side minus था अब n यहीं छोड़ देंगे 2 को इधर transfer करेंगे multiply का opposite divide होता है तो 10 जा 20 यानि कि number of rows कितना है 10 है यानि कि first row में 23 है second row में 21 है third row में 19 है और last row में 5 है तो last बता है तीन row पता है और last पता है कितना rows और था मतलब कितना rows था यानि कि total number of rows rows नहीं rows ठीक है line कितना है 10 ठीक है अब देख लो question number 11 Sanjay saved rupees 5 in first week Sanjay save करता है 5 rupees पहले week में of a year then increased his weekly saving और वो weekly हर बार save करता है 1.75 rupees if the nth week his weekly saving was 20.75 find the nth week find करना है हम लोगो हम लोगो इतना पता है यो 5 rupees save किया और उसको वो फिर increase करते गया 1.75 यानि कि 1.75 common difference है यानि कि 5 में 1.75 एड करते चलेंगे तो हम लोगो एक arithmetic progression का series मिल जाएगा इसलिए मैं बोल रहे हूँ आप लोगो एक बार introduction वीडियो जरूर देखेगा playlist में है ठीक है तो देख लेते हैं first week के saving में हमारा 5 rupees है according to the question और वो हर बार increase कर रहा है 1.75 rupees तो first week तो हम लोगो बता दिया यानि कि यह जो है first term यह 5 है और common difference 1.7 है तो कि आग देखो आप लोगो आलो आप लोगो के पास 1 rupees है और मैं बोल दिया आप लोगो उसमें 1.1 rupees increase करो तो 2, 3, 4, 5 तो common difference तो 1 ही आ रहा है वैसे ही यह भी 1.75 हर बार increase करता है तो 1.75 common difference होगा और हम लोगो end week का saving find करना है हम लोगो बस इतना बता दिया है कि वो जो end week में last में जो saving करता है last में ठीक है जो उसका 81 हुआ पैसा वो कितना rupees इकठा कर पाया 1.75 rupees हर week बचाता है तो 20.75 क्यानि कि वो end हम लोगो find करना है वो कितना इसको week लगा उसको 20.75 rupees को save करने में तो last बता दिया है कि 2.75 है यानि कि an या फिर tn का value बता दिया है जैसे इसमें last term 5 था तो बता दिया था वैसे same यहाँ भी last term 20.75 बता दिया है हम लोगो find करना है जैसे इसमें हम लोग number of rows find किया थे वैसे इसमें हम लोग को number of week find करना है ठीक है formula लिख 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 लो या फिर tn कोई problem नहीं है ठीक है अगर tn लिखो गए तो भी वही है an लिखो गए तो भी वही है तो an is equal to a plus n minus 1 into d an का value रख दिए यह का value first week का n minus 1 d का common difference अब बस solve करेंगे जैसे इसमें solve किये थे है ना बस पहले पहला कम तो multiply करना होता है bracket open करना होता है कर दिए open n को को सिस करना है हम लोग eliminate करते चलें सब नंबर नंबर को solve कर दें और n वाले को last में solve करें तो multiply में है तो इधर divide आ जाएगा cancel out करेंगे तो n का value 10 आएगा यानि कि 10 week लगा उसको 20.75 रूपीज को save करने के लिए जब वो हर week 1.75 रूपीज सेव कर रहा था तो उसको कितना week लगा 10 week लगा यानि कि number of nth term कितना आया 10 आया ठीक है सेम ऐसे ही हमारा question number 12 है is minus 47 a term of arithmetic progression ठीक है एक term है minus 47 last term है ठीक है last term minus 47 है और यह progression मतलब last term जो हमारा last में रूखेगा यह वो minus 47 है if yes then which term तो minus 47 last term तो है लेकिन वो कौन सा term है जैसे first second third होता है न वैसे ही minus 47 कौन से term में minus 47 आएगा तो सब कुछ दिया हुआ है हमारे पास बस formula में value रखेंगे सबसे पहला काम होता है first term a निकालना उसके बाद second number में common difference निकालना इससे इसको minus करते हैं common difference में second term से first term को minus करते हैं 5 to 10 sorry 15 to 30 32 32 sorry 30 plus 1 31 upon 2 2 और 2 का LCM 2 से 2 cancel आया 1 और इधर 1 से multiply किये solve कर यह minus 5 by 2 common difference किया है minus 5 by 2 हम लोको निकालना है nth term मतलब यह minus 47 कौन से term में है यह first है second है third है लेकिन minus 47 का term कौन सा है यह find करना है ठीक है formula पता है n is equal to a plus n minus 1 into d या फिर tn ठीक है हम लोगो last term पता है last term रख दिये a का value पता है n find करना है यह term कौन सा है nth term find करना है nth term find करना है value put कर दिये ठीक है अब bracket open करेंगे plus minus minus 5 n जा है ना फिर minus minus plus बस पहले solve बस इसको करते है ठीक है अब हम लोगों को n को यहीं छोड़ना है बाकि सब करना है एन को अकेले करना है हम लोगों है ना इसको सब को सम कर देंगे सम करने के लिए हम लिए अपान 1 अपान 1 क्योंकि यहां 2 है तो 1 1 और 2 काहल से हम 2 लेंगे 2 से 1 डिवाइट के तो 2 आया फिर multiply के तो 94 आया 1 से 2 डिवाइट के 2 आया 2 से multiply के 36 आया 2 से 2 divided के 1 आया 5 बचा 5 आया, आप देखो 5N by 2, और इसको प्लस के 135, 2, ठीक है, सब छोड़ दिये, 5N यही है, 135 अपन 2 भी यही है, 2 को ट्रांसफर कर दिया, multiply में चले गया, क्योंकि यहाँ divide में था, 5N यही है, अब 2 से 2 cancel हुआ, 135 बचा, N यही है, यह multiply में divide हो गया, जब divide करेंगे हम लोग, तो 5, 2 जा 10, 5, 7 जा 35, यानि कि minus 47 टर्म कौन से टर्म में आ रहा है, यह number कौन से टर्म में आ रहा है, 27 टर्म का number है, यह minus 47, ठीक है, आप देख लेते हैं हम लोग question number 13, find the 31st term of an arithmetic progression, हम लोग को 31st term में कौन सा number है, जैसे हम लोग minus 47, कौन सा term में आया, वो find किये, 27th term में आया, यह find किये, लेकिन आप बोरा है कि 31st में कौन सा number आएगा, ठीक है, और उसमें यह बता दिया है, कि whose 11th term बता दिया है, 16th term बता दिया है, 11th term का number और 16th term का number हम लोग को बता दिया है, तो 11 टर्म है तो अगर हमाई इसको लिखने बोलूँ आप लोंको तो कैसे लिखोगे A N is equal to A plus N minus 1 into D ये तो formula होता है 11 टर्म निकालना है यानि कि A 11 निकाल रहे है A plus 11 minus 1 into D यानि कि A 11 is equal to A plus 10 D होगा 11 D को हम लोग A plus 10 D लिख सकते हैं minus कर देते हैं जो भी term रहता है अब ऐसी 16 है तो 15 D लिख सकते हैं है ना अब देखो हमको चाहिए क्या 31 term का number चाहिए तो पहले हमारे पास अभी हमारे पास 11 और 16 है फॉर्स टर्म है ही ने हमारे पास फॉर्स टर्म भी नहीं है और फॉर्स टर्म नहीं है उसी को find करने के लिए हम लोग ऐसी किये और equation number 1 और 2 लिख दिये ऐसे कैसे लाए समझ में आया 11 टर्म था तो उसका a plus 10 D is equal to 38 तो दिया हुआ था फिर 16 टर्म का a plus 15 upon sorry equal 73 अब equation 1 और 2 को minus किये plus का opposite minus minus जब भी करते हैं तो नीचे वाले term का sign को हम लोग चेंज कर लेते हैं है ना तो plus का minus plus का minus plus का minus यसे यह cancel हुआ 10 में से 15 minus होगा क्योंकि plus minus minus हुआ minus करेंगे तो 5 minus d a minus 5 d आएगा because 15 के सामने minus का sign लगा है इसको नहीं देखना है अब हम लोग को है ना अब ऐसे यहाँ पास minus करेंगे तो minus 35 अगर d निकाल लेंगे अब हम लोग को यहाँ से d मिल रहा है common difference मिल जा रहा है तो d यहीं छोड़ दिए minus से minus cancel कर दिए multiply है तो divide में आ गया यानि कि D तो हम लोग को मिल गया 7 अब find करना है A उसके आद हम लोग निकाल लेंगे है ना तो अब हम लोग को A find करना है तो हम लोग जो D का value निकाले है उसको किसी भी equation number 1 और 2 किसी में प्रूट कर देंगे common difference कितना है 7, यह value में हम लोग सिर D का value रख दिये 7, अब इसको solve करेंगे तो एका value मिल जाएगा, है ना, 10, 7 जा 70, एक को यह छोड़ दिये, 70 ट्रांसफर के, तो एका value कितना है, minus 32, यानि कि first term minus 32 है, common difference 7 है, अब हम लोग को find क्या करना है, 31st term को find करना है, 31st term को कैसे find करेंगे उसके लिए भी सेम ऐसे ही formula होगा हमारा 31st के लिए भी, a 31 is equal to a plus n minus 1 into d, 31n के जगा में रख देंगे, तो a 31 है तो 32 आएगा, है ना, minus करेंगे, sorry, 30 आएगा, minus करेंगे 31 में 1 को तो, तो plus 30 d आया, यहां से हमने 31 को लिखेंगे, a plus 30 d, ऐसे, ठीक है, अब a का value मैनस 32 लाए थे एक मिनट, a का value हम लोग क्या लाए थे, हाँ, minus 32 है, a का value minus 32, 30 का 30, d का value 7, solve कर दिया, minus 78, यानि कि 31 में कौन सा number है, 178, ठीक है, अब देखके हम लोग question number 14, find the mth term, अब हम लोग को mth term find करना है, arithmetic progression का, जिसमें से 12 term exceed the 5th term, 12 term जो है, वो exceed है, मतलब ज्यादा है किस से 5th term से, कि sum of both term is 36, और दोनों का, दोनों, प्रोग्रेशन का जो sum है, वो 36 के equal है, तो देखो, 12 term, question में क्या बोला है, first case में, 12 term exceed है, 5th term के, कितना के लिए, 14 के लिए, तो यही चीज़ जो मैं question में लिखा है, वही लिख दी हूँ, arithmetic progression है, इसलिए, 12 है ना, और बोल रहा है कि, जो दोन case में भी नहीं कुछ है, first case को ही पहले solve किये है, यह हाँ पस बोला है ना, हम लोगो, कि to term 14, 5th term by 14, and sum of both term is 36, sum of both term, a12 plus a5 is equal to 36, यह वाले में बाद में आएंगे, पहले इसको solve करना पड़ेगा, a12 मतलब कि ऐसे वाला, तो a12 का a plus 11 d, a5 का a plus 4 d, लिख सकते हैं, according to the arithmetic progression formula, और plus 14 का 14, एक चलो, solve करके बता देती, a12 is equal to a plus n minus होता है, तो n के जहां में 12 रखेंगे, क्योंकि term 12 है, तो a plus 11 d, समझ गए, वैसी a plus 4 d, इसी को solve करेंगे, तो यह मिलेगा, है ना, अब हम लोग यहां से निकाल किया रहे है, common difference, common difference हाही नहीं हमारे पास, तो यह वाला, a से यह 11 d यही है, पहले तो like term को excite करेंगे, तो d वाले term को excite कर लिए, a वाले term को excite कर लिए, 14 को इधरी छोड़ दिया है, a से a cancel हुआ, तो इसको minus के 7 d, 4 आया, d is equal to 14 upon 7 आया, cancel के 2, d का value मिल गया, अब second case में हम लोगो क्या बोला था, कि जो दोनों का sum है, है ना, जो हमारा दोन term और fifth term, यही तो term है ना, तो both term का जो sum है, वो 36 है, तो second case में हम लोग लिए, 12 term और 5 term का, जो sum है, वो 36 है, अब ऐसी 12 d का, a plus 12 d मतलब a plus 11 d, a plus 5 मतलब की a plus 4 d, ठीक है, equal 36, अब देखो यहाँ पस हम लोगो का, हम लोगो ऐसे कर सकते हैं, यहाँ a plus 11 d है, a plus a 2a हो गया, है ना a plus a 2a, और 11 d में 4 d को add करेंगे, 15 d is equal to 36, यह equation number 2 मिल गया हम लोगो, ठीक है, अब हम लोगो इस equation number 2 में d का value put कर सकते हैं, है ना, d का value हम लोग put करेंगे, अगर, तो a का value मिल जाएगा हम लोगो, क्योंकि d तो हट जाएगा, d के जखा number रख देंगे, तो a मिल लेगा ना, अ जैसे nth term का formula बनता है, a n is equal to a plus n minus 1 into d, वैसे nth term बोलेगा, तो जहाँ जहाँ n है, वहाँ वहाँ क्या रख देंगे, m, जैसे यहाँ 12 बोलता था, 12 term, तो जहाँ n रहता था, वहाँ 12, वैसे ही 31 term बोला था, तो जहाँ n था, वहाँ 31, वैसे ही m term है, तो जहाँ जहाँ n है, वहाँ M, ठीक है तो हम लोग रख दिये A, M-1 A का value हम लोग निकाल लिये थे, इसलिए हम लोग A का value और D का value निकाल रहे थे ताकि हम लोग को बने रखने के लिए कभी भी arithmetic progression का question में अगर आप लोग देखोगे, कि मेरे पास तो A का value ही नहीं है, first term ही नहीं है common difference ही नहीं है, तो सबसे पहला काम आप लोग का रहेगा, कि आप लोग find करो common difference और first term उसके बाद ही solve हो सकता है मारा main question ठीक है, तो हम लोग लिख लिए A, M is equal to A plus M minus 1 into D, A का value 3 है plus M minus 1, वो तो रहेगा ही D का value लग दिए, अब इसको 3, 2M minus 1 है ना, 3 से 2 minus करेंगे तो 1 आएगा, 2M का 2M यानि कि M term क्या है, 2M plus 1, ठीक है, अब देख लेते हैं हम लोग question number 15, which term of arithmetic progression is 3, 15, 27, 39 will be 132 more than its 54th term, ठीक है 132 is more than its 54th term, तो सबसे पहले 54th term निकाल लेते हैं, progression दिया हुआ है, है ना, उसके बाद last में 132 add कर देंगे, तो more than पता चल जाएगा, ठीक है, तो सबसे पहले arithmetic progression जो दिया है, वो लिख लिख लिए arithmetic given AP, given AP arithmetic progression first term तो पता है, common difference, second से first को minus k, तो 12 आगया, हम लोग सबसे पहले 54th term निकाल रहे हैं formula पता है, हम लोग को A plus N minus 1 into D, तो N के जगह में हम लोग 54 रखें, 54 में से 1 minus A, तो 53, यानि कि A plus 53 D आया, D का value 12 है, A का value 3 है 12 को 53 से multiply के इतना आया, और दोनों को add के तो 639 आया यानि कि 54th term में कौन सा नंबर है 639, अब question क्या बोला था, कि 132 more than 54th term, तो जो 132 है question में, 132 है, वो more है 54th term, क्यानि कि more है यानि कि ज़्यादा है, यानि कि दोनों को plus करेंगे है ना, किस से, जो term है A and उस से, देखो which term of arithmetic progression 3, 15, 27, 39 will be 132 more than its 54th term, तो number of term find करना है, N find करना है इसलिए A and को यही रहने दिए, और 54th term हम लोग अल्रेड़ी निकाल चुके हैं, 639 और 132 तो according to the question की more था, इसलिए लिग दिया अब इसका formula पता है, यानि ज़्यकल to A plus N minus 1 into D, A का value हम लोग निकाल चुके है, question में दिया है 3, D का value ही निकाले है, 12, अब इसको solve कर दिये, 12 N जा, 12 1 जा, ठीक है, तो अब इस दोनों का add किये, तो 770 बनाया था, 12 में से 3 को minus करेंगे, तो 9 आएगा, है ना, उस 9 के इधर transfer कर दिये है, बस हम लोग 12 N का 12 N ठीक है, अब इसमें से इसको minus कर दिये, N यहीं छोड़ दिये, 12 multiply मेंट हा, divide में आगा, solve किये तो 65 आया, यानि कि जो N क्या है, वो है 65 टर्म, 65 टर्म में ही जो 54 का value है, वो extra होगा, 132 से more than होगा, तो कौन सा टर्म है, वो 65 टर्म, ठीक है, अब देख लेते question number 16, the sum of 4th and 8th term of an arithmetic progression is 24, 4th term और 8th term का sum 24 है, and the sum of 6 and 8 term, और 6 और 10 term का sum 44 है, find the first 3 term of arithmetic progression, तो यहां 4th, 8th, 6th, 8th दिया है, लेकिन 1st, 2nd, 3rd तो दिया ही नहीं है, तो हम लोगों को वही 1st, 2nd, 3rd को find करना है, यहां 4, 8, 6, 10 दिया है, तो इससे पहले का जो 1st term है, 2nd term है, 3rd term है, वो find करना है, तो हम यह 4th term और 8th term करता, sum 24, तो a, 4 है, a plus 3d, 8 है, मतलब a plus 7d, मैं बता चुकी आप लोगों को कैसे आता है, जितना भी रहेगा, उससे एक minus कर दे, बस, अब add किये तो 2 है, 3d में 7d, add किये तो 10d, यह 2 है, यह 10 है, 24, इसमें हम लोग common दिख रहा है, कि हम लोग 2 से divide कर सकते हैं, 2 से 2 divide करेंगे 1, 2 से 10 divide करेंगे 5, 2 से 24 divide करेंगे 12, ऐसे में, सिर्फ इसको simplification के लिए ऐसे लिखे हैं, चाहो तो आप लोग नहीं भी कर सकते हो, लेकिन, जितना simplify कर दो, उतने ही आगे calculation में problem नहीं होता है, इसलिए हम लोग यहाँ 2 से 2 को common ले लिए, ठीक है, 2 को common ले लिखेंगे 2 से divide कर दिए, अब equation, अब हम लोग condition 2 में आते हैं, 6 और 10 term का 44 है, तो वही लिख दिए, 6 और 10 term का sum 44 है, तो 6 से तेहा 5 भाएगा, 10 हिसले 9 हैगा, ठीक है, बता चुकी कैसे आता है, अब दोनों का sum 2 है, 5D और 90 का sum 14D, है ना, अब इसको भी हम लोग divide कर सकते हैं, 2 से divide के 1, 2 से 14 divide के 7, 2 से 144 divide के 22, अब equation 1 और equation 2 को हम लोग क्या कर देंगे, minus, क्यों कर रहे हैं, ताकि हम लोग को common difference और first term मिल जाए, तो दोनों को minus कर दिए, पहले equation number 1 और 2 को लिख लिए, हम लोग, अब subtract करते हैं, तो second वाले equation का sign change होता है, तो plus का opposite minus, plus का opposite minus, यहाँ देखो, यह eliminate हो गया, मतलब हम लोग को अब D तो मिलेगा ही, common difference तो मिलेगा ही, है ना, 5 में से 7 minus करेंगे, तो minus 2D आएगा, और इसमें इसको minus करेंगे, तो minus 10 आएगा, minus minus cancel, D is equal to 10 upon 2, 2 इधर आजाएगा, divide में, 2, 5, जा 10, तो common difference हम लोग को क्या मिल गया, 5, अब first term निकालने के लिए हम लोग किसी भी equation में D का value रख सकते हैं, ठीक है, तो एक equation लिख लेते हैं, equation number 1 लिख लिए हैं, और वहाँ D का value जो हम लोग 5 निकालने हैं, उसको put कर दिए, 5, 5, जा 25 is equal to 12, यह यहीं है, 12 भी यहीं है, 25 को transfer किया, मैनस 25 हो गया, मैनस के तो मैनस 13 आया, तो यह वैल्यू कितना आया, मैनस 13, हम लोग को निकालना क्या है, first term, second term और third term, तो first term, second term और third term निकालना है, तो first term तो यहीं मिल गया हम लोग को, first term तो ए ही होता है न, only single है, तो first term मिल गया, अब मैं आपनों को बता चुकी हूँ, जैसे आपनों को first term मिलेगा, second term निकालने के लिए, जो भी common difference है, उसको add करते जाएंगे, तो common difference 5 था, add कर दिया, minus 8 आया, second term, देखो, first term A है, second term A plus 1D है, third term A plus 2D है, fourth term A plus 3D है, ऐसी होगा न, जितना भी, यह first term है, तो इसमें common difference है ही ने, मतलब minus होते जाता है, जैसे 0D, है ना, फिर second term में, 2 रहना था, आपनों सोचोंगे, second term है, तो यहां 2 क्यों नहीं है, लेकिन 1, n-1 रहता है, इसलिए, यहां 1D, फिर third term है, तो 3-1 होता है, इसलिए 2D, 4-1 होगा, इसलिए 3D, समझ गए, तो first term हम लोगो मिला, minus 13, second term में, हम लोग बस minus 13 में, जो common difference हम लोग निकाले है, D, common difference क्या निकाले है, हम लोग D का value 5, यहां से निकाले है, D का value 5, उसको रग दिये, है ना, अब हम लोगो फिर first term 13 है, 2 का 2, और D का value 5, question number 17 क्या है, how many 3-digit number are divisible by 3, ऐसा कौन-कौन सा 3-digit का number है, जो 3 से divisible हो, 3-digit का number, ठीक है, तो सबसे पहले, देखो, 99 तो 3 से divide होता है, लेकिन हम लोगो 3-digit का number बोला है, है ना, तो 99 तो 2-digit है, तो यह cancel 100 तो नहीं होता है, 3 से divide, नही 101 होता है, direct 102 ही एक ऐसा number है, 3-digit का, जो start होता है, 3 से divide होना, 3-digit का number, तो least 3-digit, सबसे छोटा 3-digit का number क्या है, 102 है, जो कि 3 से divide होता है, और largest 3-digit number क्या है, 399 क्योंकि इसके आगे बढ़ेंगे, तो 1000 आ जाएगा, जो कि 4-digit का number है, तो सबसे least 3-digit का number कौन सा है, जो 3 से divide हो, 102, और सबसे last 3-digit का number, मतलब largest 3-digit का number कौन सा है, जो 3 से divide होगा, 399, तो first term भी मिल गया, और last term भी मिल गया, common difference 3 ही है, क्योंकि 3 से divide करेंगे, जितना भी number को, तो वो तो 3 ही है, common difference है न, अब हम लोग को main find क्या करना है, कि ऐसा कितना number है, 3-digit का, जिसको हम लोग 3 से divide कर सकते हैं, मतलब 102 से 999 के बीच, 102 से 999 के between, ऐसा कितना number है, जो 3 से divide हो जाए, यह हम लोग का main question है, यानि कि number of term find करना है, and find करना है, formula लिख लिए, अब इसको लिख लिए, 102 में से 3 माइनस के 99, 33N, अब इसको इधर भेज दिये, है ना, अब इसको solve करेंगे, तो 9 का value multiply में था, इधर divide हो गया, तो 300, यानि कि, 102 से 3999 के बीच, ऐसा 300 number है, जिसको हम लोग 3 से divide कर सकते हैं, ठीक है, तो 303 digit number, are divisible by 3, ठीक है, 303 digit का number है, और 102 से 399 के बीच, 3 digit का number, 300 ऐसा number है, 300, मतलब 123 ऐसे करके 300, जो कि 3 से divide होता है, ठीक है, अब दख लेते हैं, हम लोग question number 18, find the 10th term of, from the last, बोर रहा है, 10th term from the last in the arithmetic progression, last तरफ से हम लोगो 10 term find करना है, ठीक है, total expression है, 3, 8, 13, 215, last side से हम लोगो क्या find करना है, 10th term, मतलब इधर से, पीछे side से 10th term का value find करना है, ठीक है, तो 10th term का value find करने के लिए, हम लोगो सबसे पहले, arithmetic progression लिख लेते हैं, 3, 8, 13, इसको लिख लिए, आब हम लोगो पता है, जो first term है, वो 3 है, common difference, इन दोनों को minus कि, second को first है, तो मिल गया, अब हम लोगो क्या बोला है, question में, कि जो last term है, देखो, यहाँ पास 253 क्या है, हमारा last, 253 है, find the 10th term, 10th term हम लोगो find करना है, तो क्या करेंगे, last बोला है, find the 10th term from the last, from the last बोला है, इसलिए 253 को, हम लोग common difference जो निकाले हैं, उससे minus कर देंगे, ठीक है, 253 को, जो last term है, उसको हम लोग, जो common difference निकाले हैं, उससे minus कर देंगे, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि question बोला है, कि, from the last, हर question में, जहाँ भी देखना, from the last है, जो भी common difference रहेगा, उससे last term को minus कर देंगे, तो 248 आ गया, तो D का value हमारा क्या आया, 200, इससे पहले का number मिल गया ना, हम लोगो 248, इससे just पहले का number, हम लोग निकालने के लिए ऐसे किये, 248 मिल गया, यानि कि 248 में से minus करेंगे, तो अब हम लोगो असलियत में मिला है, common difference minus 5, यह common difference नहीं था, हम लोगो last term से बोला था, तो last term से हम लोगो common difference निकालना था, तो last term से कैसे करते हैं, जो हमारा second number है, उससे इसको minus कर देंगे, है ना, इसलिए हम लोग ऐसे किये, ठीक है, अगर ऐसी simply पुच्ता, तो first term तो यह है, लेकिन last तरप से बोल रहा है, पीछे से find करना, इसलिए सबसे last वाला first term बन जाएगा, ठीक है, तो a का value 253, n का value 10 find करना है, d common difference निकाले, हम लोग minus 5, अब solve कर दिये, है ना, तो 208 आया, यानि कि जो last 10th term है, उसमें जो number आ रहा है, वो 208 आ रहा है, जैसे, यह मालो हमारा कोई सा भी number है, इसके बाद हम लोग बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, तो जो 10th term होगा, उसके उपर जो number होगा, वो 208 होगा, समझ गए, तो कभी भी last term वाला question रहेगा, तो पीछे वाले term को ए मानना, और उससे just पहले वाला एक number find करना, उसको find करने के लिए, हम लोग जो last वाला term है, उससे given, जो पहले वाले को मान का निकाले रहेंगे, common difference, उससे minus करेंगे, minus करने के बाद, जो निकलेगा, वही common difference होगा, समझ गए, अब दख लेते हैं, question number 19, यह बहुत important है, 19, 20, 21 and 22, इसको मैं separate video में बताऊंगी, बहुत important है, arithmetic progression में, सबसे important question है, ठीक है, तो 19, 20, 21, 22, इसको मैं अलग से एक video बना रही हूँ, जिसमे में डाल दूँगी, ठीक है,